कौन ब्रह्मा का पिता है? कौन विश्णू की माँ? शंकर का दादा कौन है? हमको दे बता ये जानने के लिए कृपया सुनिये जगत गुरु, तत्धवदर्शी, संत रामपाल जी महराज के अम्रित वचन सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्तनों के आधार पर बोलो सत्गुर्देव की जै, बंदी चोड कभीर परमेश्वर जी की जै, स्वामी राम देवानंद जी गुरु माराद जी कीजै सर्वे शंतों कीजै सर्वे बगतों कीजै दर्मी पुर्षों कीजै स्री कासी दाम कीजै स्री छुडानी दाम कीजै स्री करुठा दाम कीजै स्री बर्वाला दाम कीजै साथ साहिव, ग्रिव नमा नमा सत पुरशकों नमस्कार गुरु के नहीं, सुर नर्म निजन सादुआं संतों सर्व दी नहीं, सत गुरु साहब संत सव डंडों तंपरणाम, आगे पीछे मज्य हुए तिन कोजा कुर्वान, नराकार निर्विसं काल जाल वेवंदनं निरलेपं निजनिरगुनं अकल अनों बेशंदनं, सोहं सुर्तीशं आपतं सकल समान निरतले उज्वल हिरं बरहर दमं बेपरवा अथा है वार पार नहीं मज्यतं, ग्रिव जो सुमरे सिद्धोई, गणनायक गलतान, करो अनुग्रे सोई, पारस पदपरवाना, आधि गणेश मनाउं, गणनायक देवन देवा, चरनकमलोलाउं, आधन्त करोंशेवा, प्रम्सक्ती संगीतं, रिद्शिद्धाता सोई, आधगत गुने अतीतं, सत्त पुरस निर्मोही, जगदंबा जगदीसं, मंगल रूप मुरारी, तनमन अर्पुंशेशं, बग्दि मुक्ती भंडारी, श्वर्नार्मुनि जन्द्यावे, बिर्मा विश्म महिसा, सेश सेश मुक्गावे, पूजे आधगडीशा, इंद्र कुबेर सरीखा, वर्ण धरम राइध्यावे, समर्थ जीमन जीका, मन इच्छा फलपवे, तेतिस कोटी अधारा ज्यावे, सेश अठासी, उतरें बाउजल पारा, कट है यम की फासी, करे जोरूं विनती करूं, दरूं चरण परसी से, गुरुजी राम देवानद जी माहराद ने दियो नाम बकसीश, कोटी कोटी सिज़िदा करूं, कोटी कोटी परनव, चरण कमल में राखियों में बंदी जाम गुलाम, कुता हों गुरुदेव का, रंपाल दास का नाम, गले प्रेम की जेवडी, जाख्ये चोवा जाओं। तो तो करो तो बावडूं, दुर दुर करो तो जाओं। जो राखो तो हीर हो, जो देवो सोखं। जै इब कैसत गुरू मिलें, सब दो के आखों रोएं। चरण उपर शीश धरूं, कहूं जो कहनी हो। कभी रिक्साई मिलेंगे, पूछेंगे कुसलात। आजी अंत की सब कहूं अपने दिल की बहुत। गुरू जी तुम ना भूली ओ, चाए लाख लोग मिल जाएं। हम से तुम को भौत है, तुम से हम को ना है। आब गुन किये तो भौत किये। करत नम निहारे, बावें बंदा बक्ष दियो। आब गुन मेरे बाप जी बक्सों ग्रीव निवाज। जे मैं पूत कपूत हो। बहुड पेत को नाज। मैं अपरा दी जनम का नक्सिक बरे विकार। तुम दाता दुख भंजना, मेरी करोशमर। प्रम्पिता प्रमात्मा सारी शिर्ष्टी के रचनहार कुल मालिक कभीर प्रमेस्वर जी। अपनी पैरी आत्माँ को ये धर्च क्यान देने के लिए इस काल के लोक माते हैं। वो हमें आकर बताते हैं कि तुम यह काल के जाल में फसे हुई हो। जनम और बर्तु के इस दीर ग्रोग से ग्रश्ट हो। आप अपने लोक को भूल चुके हो जहां से तुम आए थे। इस काल भगवान ने इस ब्रम्प अर्थात जोती निरंजन इस काल ने आप जी को मिसगाइड किया हुआ है। आपको धोखे में दे कर रखा हुआ है। आपको यहां एक जुटे लालच में फसा कर रखा हुआ है। और आपके उपर इस तिर्गों में माया का विसे प्रैसर है दबाव है। यह आपके बसकी बात नहीं है कि आप यहां से अपना हर्दे हटा सको। उसके लिए प्रमात्मा ने आके एक जड़ी बताई है। इस काल के दबाव को अपने उपर से हटाने के लिए प्रमेश्वर कबीर जी ने हमें एक तरीका बताया है विधी बताई है। उसको हम सही डंग से पालम करते हुए। उसी विधी से अपनी धार्मे क्रियाओं को करते हुए। हम इस काल के प्रैसर को भी दबाव को भी हटा सकते हैं। और अपने उस सथान को भी पा सकते हैं जहां हम कभी मरते नहीं थे। यहांपर हमारे जनम और मरतू सभी की है। चाए कोई भी है यहां ब्रमाजी हैं विश्णुजी शिवजी ये भी जनमते और मरते हैं। इनको भी यही रोग लगा हुआ है, जनम और मर्टू का, और जब तक हमारा जनम और मर्टू का यह सिल्सला, यह जनजट समाप्त नहीं होगा, हम सुखी नहीं हो सकते। प्रमात्वा कबीर जी ने आके हमें समझाना चाहा है कि यह कोई प्राणी सुखी नहीं है। निर्दन यह सोचता है, मेरे पास धन हो जावा, मैं सुखी हो जाओ। लेकिन धनी व्यक्ती कभी सुखी नहीं हो सकता। वैसे तो इस काल के 21 बर्मांड में, इस जोती निर्दन ब्रह्म भगवान के 21 बर्मांड में कहीं सुख नाम की वस्तू नहीं है। लेकिन हम यथारत सुख से प्रिचित नहीं है, इसलिए हमने इस जोते सुख को ही सुख मान लिया। प्रमेश्वर कभीर जी ने बताया है कि जूटे सुख को सुख कहे, ये मान रहा मनमोद, ये सकल चबी नाकाल का, कुछ मुख में कुछ गोद। निर्दन सोचता है, मैं दनवान हो जाओं तब सुखी होंगा। दनवान को सुखने में भी सुख नहीं होता। दनवान सोचता है कि ये राजा लोग सुखी होंगे, राजा लोग इन से भी महा दुखी होते हैं। एक परिवार का मुखिया जिसमें पांच-छे सदस्शे ही होते हैं। उनकी विवस्था में पालन पोसन में, उनके गर्मी सर्दी के कपड़े ब्यासादी, इसी विवस्था में कितना प्रेशान रहता है, कितना ब्यूजी रहता है, वो सुखी नहीं होता। और एक बहुत बड़े अक्सेतर का मुखिया, राजा जो है प्रजा का पिता होता है, और राजा को सभाविक होता है कि उसकी जनता दुखी नहों। क्योंकि जनता दुखी होकर के फिर मिद्रो कर देती है, उसकी एक मजबूरी होती है जनता को सुख खुष रखो, उसको पूरी सुधाएं दू ताकि वो मेरा ग्रोध ना कर ले। तो इस कारण से राजा सारा दिन राथ दुखी रहता है क्योंकि एक छोटे से प्रिवार का मुखिया कितना दुखी होता है उनकी विस्था में और राजा तो फिर बहुत बड़े अक्सेतर का परबंदक हो गया। तो यहां प्रमात्मा कहते है राजा यह सोचता है कि स्वरग के देवता ही सुखी होंगे। स्वरग के देवताओं कोभी कोई सुख नाम की चीज नहीं है। जिसको वो सुख मानते हैं वो सुख नहीं कुबद है। वह कुबद करते हैं, जैसे स्वरक में चले गए, स्वरक में क्या बस्तू है? आच्छे नाच गाने, नंगे नाच, सारे उल्टे करम, अपनी कमाई तो यहां से पून करके ले गए थे, वहां बैठकर उनको बरबाद कर लेते हैं, और फिर आकर के पसु योनी में, पकसी की य अब देवता लोग समझते हैं, इंदर सुखी होगा, इंदर देवताओं का राजा है, लेकिन इंदर के जीवन से आप प्रिचित हो जाओगे, तो सोपने में भी इंदर की गद्धी, राज्ज की आप इच्छा नहीं करोगे, क्योंकि इंदर अपने सासन काल को पूरा करके जब मर्तू को प्राफ्ट होता है, वो सीधा गधे के स्रीर को प्राफ्ट करता है, गधा बनता है, तो बता उसका क्या करेंगे हैं? अब उस सुर्ग का, उस सुर्ग के राज ने भी के चाटेंगे, अपनी जो पुन थे, वो तो राज के करके, वहाँ बकवाद करके, व्योंकि राजा भी इंदर भी सुर्ग सुखी नहीं है, इन पुराणों के इंदर देखिएगा, इंदर के उपर, देवताओं के उपर र यहाँ सारे मार मार हो रही है, अब इंदर सुचता है कि ब्रह्म लोक में गए हुए साधक, वो ही सुखी होंगे, ब्रह्म लोक एक उच्छ क्वाल्टी का, उच्छ सतर का, रेश्टोडेंट है, वहाँ और ज्यादा, ज्यादा बकवाद है, एक समय मारकंडे रिसी तपस्य कर रहा था, तब कर रहा था, इंदर को एक चिंता लग जाती है, इंदर को एक इंस्टेक्शन दी जाती है, स्वरग के राजा को, कि तेरे सासनकाल मैं, यदी किसी ने इंदर की गद्धी प्राप्त करने योग दार्मे का नुष्ठान कर लिए, तो तेरे को बीच से ही गद कर दिया जाएगा, राज से रहित कर दिया जाएगा, उसके लिए इंदर क्या करता है, कि कोई ऐसी साधना ना कर ले, उसकी साधना को खंड करता है, करवाता है, और ये राजनीती इतनी गटिया होती है, राज्य को सुरक्षित रखने के लिए, राजा ना जाने कितने गट गछिया सतर पर उत्र जाता है ना जानने कितने जुलम या गठिया सतर के कर्म भी करने को त्यार हो जाता है इतनी बुधि मलीन हो जाती है इंदर ये देखता रहता है कि कहीं कोई तेरिस गदी को प्रावद करने योग तपश्या अनुस्थान ना कर ले दार में कम्षान ना कर ले अगर कोई कर रहा होता है तो उसको खंडित कराता है श्वरग से अपने लोग से जो उसके अंतरगत औरते हैं अपसराए हैं उनको भेज देता है और वो उनकी तपस्याओं को किसी ना किसी कारण से खंड करवाए नहीं तो वो फिर वहां उनकी पिटाई करता है पुन्यात्मा हुआ हमारे साथ कितना जुलम हो रहा है बिना ग्यान के मान ली यहां किसी बहन बाई ने खूब डिट का वक्ती कर ली इस तीन लोग के वगवाना की उससे कहां गए स्वरगलोक में स्वरगलोक में फिर यह बंदिस एक राजा वाकी पर जा वो अच्छी आत्मा है वहाँ देव कहलाती है देवी कहलाती है उन देवियों का फिर वो राजा मिश्यूज करता है स्वंभी बकवाद करता है और फिर अपने सासन को स्रिक्षित रखने के लिए इस तरह उनको दवाव दे करके प्रेसर से और भेजता है कि उस विक्ती का तू उसके पास जा गंदा करम कर और उसके तप को खंड करवा नहीं तो तेरे को यहाँ सजा दूँगा ऐसे जलो और जहां पर वो देखता है कि अपसराय सकस्स नहीं हो पाऊंगी अपनी पत्नी को भी इस दूश करम के लिए भेज देता है राज्य को सुरक्षित रखने के लिए यह राज्य की इतनी गंदी चसक होती है प्रमात्मा कहते है आपको जब यह ग्यान होगा सत्गुर मिले तो इच्छा में ट्रपद में लपदे समाना कोई संत मिलेगा तो यहां से ऐसे ग्यान दे करके आपकी बुधी को हटा करके सत्लोक में जोड़ेगा और जहां आसा तावासा होई मन कर वचन सुमरियो सोई इंदर ने एक अफसरा भेजी मारकंडे गुसाई रिशी मारकंडे गुसाई की जोना तपस्या को भंग कराने के लिए उस उर्वसी ने बहुत सुन्दर हार सिंगार किया पूरे स्रीर के उपर सुन्दर शुगंदित लेप किया और वहां मारकंडे रिशी जहां बैठे तप कर रहे चुसके सामने डान्स करने लगी और अपनी सिध्धी से वहां एक ऐसा माहौल बना जिया ऐसा हुआतावरन बना जिया बहुत सुन्दर ना गर्मी ना ठंड शर्दी रही बसंत जैसा मोसं बना जिया और वहां डान्स करने लगी जब मारकंडे रिशी ने कोई गती भी दी नहीं की उसको आकरसित नहीं हुआ तो निवस्तर होगी वा बिल्कुर तब मारकंडे रिशी ने कहा के बेटी हे माई हे बेन यहां किस कारणाईद अपना उदेश से बता तब उर्वसी ने सर्मिंदा होकर के कपड़े पहने और कहा के मारकंडे गुसाईं आपकी समाधी आपकी धान आपकी समाधी कौन से लोक में रहती है मैं नहीं समझ सकी मेरे इस सरूप को देखकर यह बनखंड में जितने भी तपस्वी थे सभी सभी का जो है तब खंड हो गया मेरे देखने मातर से और आपने ऐसी कहां समाधी लगा रखी थी समाधी में मेडिटेशन मेडिटेशन हिंदी में ध्यान कहते हैं कि आपका ध्यान कहां गया हुआ था आँखें खुली हुई थी मारकंडेशन ने कहा कि आपसे कोई सुंदर हो उसको भेज और मेरी जहां समाधी थी समाधी क्या होती है जैसे एक दुर्बीन होती है शुक्षम दर्सी वो दुर्बीन की रेंज होती है ये बगती की सक्ती से हमारे अंताय करण में वो विवस्थित हो जाती है जितनी भक्ती करते है उतनी ही हमारी समाधी की रेंज बढ़ती चली जाती है तो समाधी में जैसे आँखे यहां खोलो या बंद रखे ध्यान हमारा कहीं और पहुंच जाता है जैसे हम कहीं गए हो कभी देखा हो कोई सथान हम यहां बैठे हैं, आँखें खुली हैं, हमारा ध्यान वह पहुंच जाता है उस काउं में, नगर में, रिश्टेदारी में और उन मकानों में गूमे आता है कहां बैठा था, किसे बाते की थी, ऐसे यह ध्यान है तो यह तो एक वैसे ध्यान है, मन गूमे आया एक ऐसी सथीची होती है कि यहां बैठा उपर के लोकों को या दूर देश में यहां पर भी वो देख सकता है कौन विक्ती कहां बैठा है और ऐसे यहां बैठा उसकी आत्मा वो समाजी बोलते हैं वहां पहुंच जाती है तो उसने बताया कि मेरी समाजी अपने आत्मा एक कंशेप्ट को कलियर करने के लिए बहुत सी जो ना आपको ग्यान बताने पढ़ेंगे बहुत सी जो है परमान जैने पढ़ेंगे अब समाधी कैसे लाई जा सकती है समाधी के लिए जैसे समाधी लगा करते हैं बजन करें और कई वर्सों तक बैठा रहा, कई कोई गंटे बैठा रहता है, तो उसमें ऐसा ही होता है, हमारे स्रीर में ये कमल बने हुए हैं, और अध्यास्क हठ योग से करते करते कोई चैनल उसकी पिछली पुन कमाई से कोई चैनल ओन हो गया, यानि कोई कमल खुल गया, उसमें वो आत्मा उसका परवेश कर गया, स्रीर यहीं पर है, वो अपने ही स्रीर में अंदर शेही उस टीवी पर देखता देखता अंदर घुस जाता है, और उस कमल में यानि जैसे गनेश जी के कमल में, मूल कमल में परवेश हो गया, उसके लोक में समाधी पहुंचगी अटोमेटि और वहां जो हो रहे हैं नाच गाने कोई भी किरिया किसी परकार का को राज का पाठ का कोई सुष्था गण हैं वो बैठे हैं बातियां कर रहे हैं कोई कुछ हो रहा है कई कुछ हो रहा है जैसे इस लोक में चल रहा है ऐसे वो देखता रहता है उसको पता ही नहीं होता तू यहां बैठा है कितनी देर होगी नहीं तो बैठ नहीं सकता है यह मन एक मिंट भी नहीं बैठ नहीं दे दस मिंट में कोई नहीं को बरोड़ी लगा देगा चल वहां चलते हैं ऐसा देखते हैं ऐसा करते हैं जैसे फिलम देखते हैं तीन घंटे होते हैं और तीन घंटे का पता नहीं लगता देखनियान है यदि उनके अनुकूल होतवा तो इसी परकार ये अंदर एक फिलम देखते रहते हैं और इस कारण से ये काफी वरसों तक उन्यों बैठ्या करते हैं और उस बैठे रहने से इनको तप बन जाता है और कभी याद आ जाता है तो ये मंतर का जाप भी करते हैं इन दोनों का मिलाजुला जो संयोग है इनको स्वरग में प्राफ्ट होता है जिसने जादा समाधी मेडिटेशन यानि हठीयो किया तफ किया तो उसको इंदर बना दिया जाता है स्वरग का राजा भी बन जाता है ओम नाम का जाप साथ में ये हठीयो करने वाले पहले ब्रिम लोक में जाते हैं और ब्रिम लोक के बाद फिर ये पिर्चवी पर रज प्राफ्ट करते हैं और उसके बाद तरश दोलाएक योनियों में दोके खाते हैं तो बार्ओंडेर इसी कहे रा कि मेरी समाधी जहां पर थी अर्थात मैं जहां नाच गाने देख रहा था बिनमलोक वे वहां नाचने वाली अपसराओं की तेरे जैसी तो वहां साथ साथ नौकराणी थी शेवन उनके पैर दोने वाली तो मैं तो उनके डांस देख रहा था और तेरे ते कोई सुन्दर और हो उसने बेज़ तो वह कहती है कि मैं इंदर की रानी मैं ही हूँ पटरानी इंदर की पटरानी मैं ही हूँ और आप एक बार श्वर्ग लोक में इंदर लोक में चलो नहीं तो मुझे दुहागन करेंगे मुझे ध्का रहेंगे मेरी आप एक पर वहाँ चलो मेरी बेज़ती हो जाएगी कि तू हारिका आएगी मारकंडे रिसी ने कहा कि इंदर की मर्चु होगी तब तू क्या करेगी उर्वशी ने कहा कि मैं ऐसे ऐसे चौदै इंदरों को वरूंगी अब पुन्यात्मा इस काल के जाल से प्रीचित हो अच्छी तरह वो पुन्यात्मा जो वहाँ पटरानी बनी है स्वर्ग के राजा की उस पुन्यात्मा ने कितने साधना की यहां की कितने जबर्दत साधना की होगी कितनी लंबी आयू प्राप्त की कहती है चौदै इंदर वरूंगी मैं और फिर मरूंगी एक इंदर का सासनकाल है बहतर चतुर योगी 72 यह जो चतुर योगी किसे कहते हैं सत्योग तरेता द्वापरकल योग इन चारों योगों का जो स्पीरिड है इसको चतुर योगी कहते हैं यह कितना होता है तरतारिस लाख बीस हजार वर्स एक चतुर योग तरतारिस लाख बीस हजार वर्स का और एक इंदर का सासनकाल बहतर चतुर युग बहतर और वो कहती है कि मैं ऐसे ऐसे जो बहतर चतुर युग तक राज करेंगे फिर ये इंदर तो मर जाएगा जो वरतमान में है ये तो गधे की यो निम जाएगा उसके बाद दूसरा जिसने तफ कर रख्या वो रिजर्व है उसको फिर बठा दिया जाएगा वेटिंग लिस्ट में है वो वो इंदर का सुरग का राजा इंदर बन जाएगा इंदर की पद भी पावेगा फिर बहतर चौकडी युग पुरा करके वो भी मर जाएगा ऐसे चौदे इंदर मरेंगे अपना सासनकाल पुरा करेंगे तब तक मैं परतेक इंदर के साथ उस सुरग में आनद लेती रहूँगी उनकी पत्नी बनी रहूँगी अपने अत्मा परमात्मा ने इस बात का इंदर ने दिया है मारकन्डे रिult की कथा के माद़न से के मारकन्डे रिशी ने पूछा के मुझे मुझे तु उस सुरग लोक में इसलिए ले जावा था इंदर के लोक में इंदर की पट्राणी ने कहा के में अपनी इज़त रखने के लिए यह नहीं तो मुझे मेरी मजाग करेंगे और कहेंगे तुम हार के आगी मेरी बेजती हो जाएगी मारकंडे रिशी ने पूछा कि चौदा इंदर करेंगी तो वो चौदा भी मरेंगे फिर क्या करेंगी यानि मरतू तो तुरी फिर भी होगी फिर वो कहने लगी जितने इंदर मैं बोगूंगी वह तो गदे बनेंगे और मैं गदी बनूँगी अपना ये स्वर्ग कासे में पूरा करके तो मारकंडेर इसी बोला फिर गदी यहां कह एज़त किसी जब तो खुद कह रही तो अब जिन्देजी गदी और फिर भी जद्दार कैल आती है चोदा खसम करेंगी चोदा इंदर बोग गएगी और फिर के बनेगी फिर गदी आज भी गदी है तू बनने से पहले इतने मैं इंदर आगया जो पता लगया कि मारकंडेर इसी टस से मस नहीं हुआ इंदर ने आगर महराज यह बंद निवाज इंदर की गदी प्राफ्त करो तू जिते हमारी मारकंडेर इसी ने कहा कि आज़े अरे अरे इंदर तू क्या कहता है यह इंदर की इंदर की गदी भी रह किस्तिये काम की नहीं मुझे नहीं चाहिए तेरे इंदर का राज और उसको समझाने की चेष्टा की मारकंडे रिसी ने के इंदर आप तुझे मालूम है के बहतर चौकडी युग पूरा करके तेरी मर्ट्यू होगी तेरा सासन काल पूरा होगा और उसके बाद तें गधा बनेगा आजा मैं तुझे कैसा मारक बताऊंगा ऐसी भक्ती दूँगा तुँ अमर हो जाएगा तो फिर तेरी मर्ट्यू नहीं होगी अब मारकंडे रिसी ने कहा कि आजा तुझे बरहम लोक की साधना बता जूँ अब मारकंडे रिसी जी को कि बरहम लोक ही सबसे बड़ा लाश्ट दिखे था लेकिन गीता जिद्धा जिद्धा नमबर आठ के सलोक नमबर सोला में कहा है कि बरहम लोक परियंत ये सभी लोक पुन्रावर्ती में हैं पुन्रावर्ती में बार बार जनम मर्टू होती है इसको महा सुरग भी बोलते हैं बरहम लोक भी बोलते हैं बरहम लोक में गए प्राणी भी अपने पुनों को समाप्त करके पुनों के अक्सीन होने पर भी जाते हैं लेकिन उनका पेरिड जादा होता है ब्रहम लोक में गए हुए पराणियों का समय बहुत जादा हो जाता है वहाँ पर भी इस बात पर निर्भर करती है कि जिसने अधिक साधना कर रखी है वो उम नाम की या गवन की ये हैं तो उसका सासनकाल एक विर्भा की मर्तू तक भी रह जाता है पर तेका नहीं विसीज का तो मारकंडी इसी ने यही सोच रखा था कि वहाँ जाने के बाद 36 जार बार 36 जार बार उत्पत्ती और परले होती है इस एक विर्भान की 36,000 बार तब तक वहां रहा दा सकता है बिर्म लोक में लेकिन मर्टू फिर भी होगी तो पुनात्मा परमेश्वर कबीर जी ने आकर हमें ये ग्यान दिया है स्वेम ही आकर हमें ये ग्यान बता है कि इस जनम मर्टू के रोग से छुटने के लिए आप जी को मेरे दोवारा यानि कबीर परमेश्वर जी दोवारा बताई गई साधना का अनुसरन और उसका पालन करना होगा फिर तुमारी मर्टू कभी नहीं होगी सत लोग चले जाओगे अपना तुमा बिर्मा जी की भी मर्टू होगी विष्णो जी की भी मर्टू होगी और सिव जी की भी मर्टू होगी इनका पिता है जोती निरंदन की माता है दुरगा या श्टंगी परकर्ती देवी इसकी भी मर्टू होगी जो इनका पिता है काल इसको ब्रहम बोलते हैं ब्रह्म जो 21 ब्रमान्ड का स्वामी है इस ब्रह्म के भी मरित्यू होगी अब यहां थोड़ा सा कंशेप्ट कलियर करना पड़ेगा क्योंकि पवित्र हिंदू धर्म के अन्याई जो हैं हिंदू यह ब्रमा विश्म महेश को अजरो अमर मानते हैं दंत कथा के अधार पर लोग बेच गया था जबकि इनकी जीवनी में लिखा है कि इनका जनम मर्चू होता है इसकी इनके माता पिता है यह देखिएगा श्रीमद देवी भागवत प्राण यानि दुर्ग सक्ती प्राण श्रीमद देवी भागवत सचीतर मोटा टाइप केवल हिंदी गीता प्रेस गोरखपुर श्रीमद देवी भागवत सचीतर मोटा टाइप केवल हिंदी शंपाद खन्मान प्रशाद पोधार चिमिनलाल गोस्वाम प्रकासक एमें मुदरक गीता प्रैस गोरखपुर गोविन नौवन कारियाले कुलकृता का संस्थान इसके तीसरे सकंद में 123 प्रिष्ट पर यह है संग्सिप्थ देवी भागवत तीसरा सकंद प्रिष्ट 123 प्रिष्ट पर यहां से सरू करते हैं बगवान विश्णु जी अपनी माता दुर्गा की महिमा करता है और कहता है तुम सुद सुरूपा हो यह सारा संसार तुमें से उद्वासित हो रहा है मैं बिर्मा और संकर हम सभी तुमारी के रपासे विद्मान है हमारा अविर्भाव में जनम त्रोभाव में मर्टू हुआ करता है हमारा तो जनम और मर्टू अविर्भाव और त्रोभाव होता है अर्थात हम अविनासी नहीं हैं केवल तुम ही नत हो तुम ही अविनासी हो जगत जननी हो परकर्ती और सनातनी देवी हो परकर्ती भी दुर्गा कोई कहते हैं अब यहां देखिएगा भगवान शंकर बोले देवी यधी माभाग विश्णों तुमी से उत्पन हुए हैं परकर्त हुए हैं तो उनके बाद उत्पन होने वाले बिर्मा भी तुमारे ही बालक हुए फिर मैं तमोगनी लीला करने वाला संकर क्या तुमारी संता नहीं हुआ अर्थात मुझे भी उत्पन करने वाली तुम ह हो शिवे संकून संसार के सिरिष्टि करने में तुम बड़ी चतुर हो इस संसार की शिरिष्डी सतिथी और सहार में तुम्हारे गुण सदश्म नहीं तीनों गुणों से उत्पन हम एक लिभन्ह विश्ण अमसंक्र रज़ गुन नेवह अमसार कारिये में तद पर रहते हैं अब इसे पवीतर पुराण ने तीसरे सकंद में 123 पर इस पर इस पर इस पर इस पर इस पर दिया कि बिर्मा विश्णो महेश ये तिन्नु नासवान है और दुर्गा इनकी जनम देने वाली है इनकी माता है जननी है और दूसरा ये कंसेप्ट कलिर तीसरा ये हो गया के रजगुन विर्मा है, सट्कुन विश्नु, तब्गुन शिवजी है और चौथा कंसेप्ट ये कलिर हुआ कि ये केवल नИयमित काम कर सकते हैं नियमित जैसा कर्म आपका है वैसा ही दे सकते हैं इसमें कोई प्रिवर्तन नहीं कर सकते हैं जैसे अभी तक हम सुनते आए हैं कि जैसे करम करेगा वैसा फल देगा भगवान तो ये भगवान तो ब्रह्म तक भी पर ब्रह्म तक भी एक पूर्ण ब्रह्म न छोड़ का है पार ब्रह्म को छोड़ कर जितने भी ये भगवान है ये केवल वर्क डन दे सकते हैं जैसा किया वैसा ही फल मिलेगा पुन के लिए अलग अकाउंट है खाता है और पाप का अलग से तो दोनों ही भोगने पड़ते हैं ये सफस्ट कर रहे हैं कि हमारे अम्तों केवल वही जो सीमित हमारी पावर्द हैं उस पावर्द के हिसाब से हम सब काम करते हैं हम किसी में कुछ चैंज नहीं कर सकते हैं नियमित काम करते हैं अपने अत्मों जब तक ये तत्व ग्यान हमें प्राप्त नहीं हुआ था इस दास को भी पुटर हिंदू धरमजनम होने के कारण बर्मा भी सुनो महिस की वो लोग वेद कहानियां सुना करते थे इनके कोई माता पिता नहीं अद्रो अमर हैं यही सर्वसक्तिमान हैं यह सतिथी सहार और स्रिष्टी यही करते हैं अब इनकी जीवनी हम खुद पढ़ने योग हुए आपको भी पढ़ाईश्ट प्रोजेक्टर के मादन से तो अब हम यह डड़े नहीं डोएंगे हम यह भगवान जितनी सक्ति रखते हैं हम इसे प्रीचित होगे यह बुरे नहीं बताए जैसे गिता जी दैन नमर दो सलोक नमर चालिस होर्टी सिक्स में कहा कि अरजुन एक बहुत बड़े जलासे की पराप्टी के उपरानथ छोटे जलासे में जैसी आस्ठा रह जाती है इसी परकार उस प्रमातम तत्व को जानने के उपरानथ अन्य ग्यान में तेरी जैसी बुदी रह जाए आस्ठा रह जाएगी तेरी उतनी ही आस्था रह जाई कहने का भाव यह है कि जैसे पहले तालाबों के उपर जलास्यों के उपर आसरी तो होता था मानो जीवन फल फूरूट बहुत होते थे नाना आहर करना कोई सबजी बोलेते थे थोड़ी बहुत कोई अपना खेती करते थे तो भी इन तालाबों का ही सहयोग लिया करते थे वर्सा समय पर हो जाया करती थी वर्सा होती रहती कई बार अकाल भी गर जाते थे तो जैसे छोटे तालाब में जिस पर आसरीत है वो विक्ति एक परिवार ऐसे दस-दस-पंस-पंस परिवारे तालाब के किनारे रहा करते थे जौपरी डाल डूल गए तो ये बताना चाहा है कि उस तालाब पर आसरीत विक्ति कि इस तालाब पर के जिसमें एक वर्स वर्सा ना हो तो उसका पानी सूख जा उस में जल नहीं रही और आसरीत लोग भी जल के अभाव से महा कॉश्ट को परापत हो मर्टु को परापत हो जाती है और उन वेक्तियों को एक बहुत बड़ी जृल बहुत बड़ा जला से परापत हो जा जिसका जल दस व्रस वर्सा ना हो तो वी समाप्त ना हुए तो कहते हैं फिर जितनी आश्था उसमें हो जागी जो बहुत बड़ा heck और फिर छोटे जलास्य में जैसे आश्था रहे जागी वो छोटे जलास, छोटा जलास्य हुआ बुरा नहीं लेकिन सुफी सेंट नहीं वो तो काम चलाओ है बुरा नहीं जल तो उसमें भी है और बड़िया मीठा जल है लेकिन वो नश्ट होने का है वो समाप्त हो जाएगा और एक वरस वरसा ना हुई तो सब उसके आस्रित भी मर जाएंगे तो कहने का बहुँ है कि बड़ा जलाशे जब मिल जाएगा तो छोटे में आस्था छोटा जलाशे बुरा नहीं लेकिन वा रहा है कोई नहीं फिरे ठाक है जो अपड़ी वहां जाड़ डालेंगे उसके आसपास चाहिए दस किलो मिटर बीस किलो मिटर बहुँ हो चाहिए सो क आस्था इन बिर्मा भी सुनो महेश और बिर्म ऐसे रह जाएगी जैसे छोटे जलाशे में रह जाती है छोटा जलाशे बुरा नहीं लगता लेकिन उसकी आवकात का पता लाए गया कि यह तक कभी भी धोखा दे सकता है यो भी सुख है वरसाना होता है और आम भी मरें साथ पर कोई दोड़ के चला जाता है वहां तुरंट पहुंच जाते हैं इसी परकार पुन्यातमों आप जीको और हमें सभी पहले ग्यान नहीं था और हम इनी बगवानों पर इसी जलाशे पर आसरी थे अब हमें वो जील मिल गी वो बड़ा जलाशे प्राफ्त हो गया यानी सत लोक का ज्ञान हो गया तो वहां चलने की तयरी करनी चाहिए उसके लिए क्या विताते हैं परवातमा ने आके उसके कुछ प्रोसीजर है उसको अपनाएए कुछ क्रियाएं हैं वो कीजिए फिर आप वहां पहुँच जाओगे जहां जाने के बाद पिर किसी ज़स्तू का उसके लिए सबसे पहले बताया है कि सत्गुरु की खोज करो, पुनात्मा हो वैसे तो गुरु शब्द प्रियाप्त है, गुरु, गुरु वो होता है जो कोई मारक दर्सन करता है, जैसे वैसे तो गुरु जैसे कोई आम लिक्ती है, कोई लकडी का गुरु है, कोई लोए का गुरु है, कोई मठके बनाने सिखाओ, वो गुरु है, कोई आब उसन बनाने सिखाता हूँ गुरु है, कोई अकसर ग्यान कराते हैं टीचर, वो गुरु है, और प्रार्व में माता पिता भी गुरू होते हैं बच्चे को उठना बैशना खिलाना चलना बोलना सिखाते हैं लेकिन हम जिस गुरू के बारे में बात कर रहे हैं वो अध्यात्मिक गुरू गुरू अर्थ टीचर तो गुरू शब्द बहुत होता है ये समझाने के लिए कि गुरू क्या ग्यान देते हैं लेकिन ये नकली गुरू अधीक हो जाने के कारण यहां सत्गुरू सब्द बनाना लिखना पड़ा उसके साथ सत्ग लगाना पड़ा सत माने सचा सचा गरू सद्गरू सबसे पहले हमने सद्गरू की खोज करनी पड़ेगि और सद्गरू शोये जो सबद बतावे है सद्गुरु सोय सत्ञाम बतावे और गुरु का चुकाम नावे सद्गुरु वही है जो सत्ञाम देता है ये बहुत सी है कबीर पंथी भी सत्ञाम देते हैं वो क्या बताते हैं सतनाम सतनाम जपलो ऐसे नहीं सतनाम कोई जाप नहीं है करने का सतनाम का रहता है सचे नाम वो सच्चा नाम दो अक्सर का होता है जिसमें एक ओम अक्सर है और एक सांकेतिक है वो ये दास बताओगा उपदेश्टी को गीताजे 10 नुमर 17 के सलोक नुमर 23 में पूर्ण प्रमात्मा की प्राप्ति का विधान बताया है ओम तत सत इती निर्देसे है बर्मने तिर्विधे समर्ते ब्रामना तेन विदा विहिता चपुरा कहते हैं उस सचीदानंद घनबर्म की प्राप्ति का उस सत लोक को प्राप्त करने का गीताजे 10 नुमर 15 के सलोक नुमर 4 में कहा कि तत्व दर्सी संथ की प्राप्ति के उपरांत इस उलजी हुई गुथी को तत्व ज्यान रुपी सस्तर से काट कर उसके पस्चाथ प्रमेश्वर के उस प्रमपद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद ये प्राप्ति फिर लोटकर संसार में कभी नहीं आता अर्थात जनम मर्तू के इस दीर ग्रोग से सदा के लिए मुक्त हो जाता है और जिस प्रमेश्वर ने संसार रुपी वर्ख्स की रचना की अर्थात पूरे संसार बर्वंडों की जिसने रचना की वो कुल मालिक सरजन हार है और मैं भी यानि गीता ग्यान दाता कहता है कि मैं भी उसी की सरण में हूँ इस परकार ध्यान करो उसी की पूजा करो तो उसकी पाने के लिए उस सत्लोक में जाने के लिए उस परंपद की उस परंपद को प्राप्द करने के लिए कि जहां फिर जनमर्टू कभी नहीं होती उसके लिए यहां बताया है सत्तर में जहाए कि तेईसमें स्लोक में कि उस सचिदानंद घंबर्म का उसकी प्राप्ति का कि अल ओम तद्सत यहे तीन मंतर के जाब का और तीन विधी से जाब करने का निर्देश है निर्देश माने फाइनल फैंसला अब जो सद्गर्णत बोलने वाला ब्रहम कहरा है कि यह निर्देश है यह मेरा और्डर है नथिंग एल्स तो उसमें ओम तो सिधा ही बोल दिया ब्रहम का है और तत यह संकेती का यह परब्रहम का है अक्सर पुछ का और इसमें एक तत तत तो यह गुप्त है संकेती की अदास बताये था तो उस दोलों के मिल जाने से सतनाम बनता है तो यहां बताया है और फिर सत सब्द सत सब्द जिसको सार नाम भी कहते है तो यहां ओम तत यह दो मिलकर सतनाम बन जाता है तत्तिस हंकेतिक है और सत ये सार नाम की तरफ हंकेत है तो ऐसे ये तीनों मंतरों का ज़ाब तीन ही परकार से होता है ये दास आपको बताएगा और दिन को प्राप्त हो चुका है उनको भी मालूम है तो यहां कहते हैं गुरू सुए सत नाम बतावे और गुरू को एक काम ना आवे अन्य जो गुरू है वो केवल संसार के ही संसार की किरियाओं को ही हमें समझा पाते हैं और केवल एक रोजी रोटी तक ही सीमी थम रह जाते हैं जो गुरू है सत गुरू वही है जो सच्चा नाम बतावे और अन्य गुरू जो भक्ती मारक के भी जो अन्य गुरू है नकली है जूटे गल्ट मंतर देते हैं गल्ट ग्यान रखते हैं समझाते हैं तो वो गुरू हमारे काम नहीं आवे इसलिए सद्गुरू सब्द का प्रियोग करना पड़ा तो सचा गुरू तो पर्मात्मा पाने के लिए सच्चे गुरू की तलास करनी चाहिए पुन्यात्मा पूर्ण ब्रह्म शर्वेश्ष्टि रचनहार कबीर देव कबीर साहब ये अपनी पैरी आत्मों को इतारत ग्यान कराने के लिए स्वंही सत लोग से अमर लोग से चल कराते हैं जहाँ इनका निजशथान है और यहां आकर के उस तत्व ग्यान को हमें बताते हैं तो उसमें क्या बताते हैं एक समय प्रमात्मा कबीर जी आज से 600 वर्ष पहले लगबल 600 वर्ष पहले, सन 1398 से सन 1518 तक 120 वर्ष इस तरातल पर, एक जन साधान की भूमिका करके, एक तत्वदर्शी संत की भूमिका करते हुए, और अपने एक तत्वदर्शी संत की भूमिका, एक अच्छे सिस में क्या गुन होने चाहिए, और एक अच्छे भग्त में, कितनी आस्था हो वगवान में, और कितना विश्वास हो, और कैसी उसकी रहनी हो, कैसे उसका जोना दिन चरिया हो, इसका एक प्रैक्टीकल रूप पर तेक युग में वो करके जाते हैं, एक जन साधान जैसी भूमिका करते हैं, अपने करकमनों से निर्वा करके अपन lado करते हुए, बग्ती भी करते हुए जज़राते हैं, वो तो परमातमा होते हैं, लेकिन हमारे लिए धर्म देते हैं, ए ऐसे साधना करने से तुम पार होगे तो ऐसी लीला वो करने के लिए आई हुए थे और एक जुलाहे का कारिये करने से ताना कपड़ा बुन्नेश के कारण जुलाहे का कारिये करने के कारण वो जुलाहा कैलाई वो प्रमात्मा सैसरी राय थे किसी माँ से जनब ने लिया था कासी सहर कासी सहर जिसको बनारस भी बोलते हैं उस कासी सहर के अंदर एक लहरतारा नामक तलाब है आज भी विद्मान है उसमें तो और जादा वो अपने ये थारत रूप में था उसमें कमल के फूल खिले हुए थे परमात्मा सत लोग से आए कि एक सी सु रूप धारन किया और कमल के फूल पर ब्रादमान हो गए इनके परितिक्स द्रश्टा एक अश्टानन नाम के रिशी है और नीरू नीमा नामक एक जुलाहा दमपती उनको उठा ले गया परमात्मा बालक रूप में वो नी संतान थे और परमात्मा की परवर्स की लीला एक जुलाहे के घर हुई फिर बड़े होकर के उसे उसी जुलाहे के कारिये को करने लगे जिस कारण से उसुलाहा कैलाए है उनके कोई माता पिता नहीं है तो जब परमात्मा यहां आए हुए थे एक सो बीस वरस तक रहे बड़े हुए जब पांच छे वरस की आईयों में ही उनके बड़े बड़े विद्वानों के छक्के छुडा जिये थे किसी के पास जबाब नहीं था परमात्मा परसन क्या करते थे कौन बर मा का पिता है कौन विशनों की मा और संकर का दादा कौन है मंडलेस वर दे बता जिस के पास भी जाते थे केह ब्रामन हे रिशी ये उतर दो वो कहा करते थे इनके कोई माता पिता नियता अजरो आमर है सर्वेश्वर है महेश्वर है और ये सारी स्रिष्टी की यही करता है यही सथिची करता यही सथिची करता यह सहार करता लेकिन प्रमातमा पता करते थे नहीं आप गल्द ग्यान दे रहे हो तुम अपने ही सद्गरंथों से प्रिचित नहीं हो उस से में परमात्मा की परमेश्वर कबीर जी की वार्णी को किसी ने विश्वास नहीं किया नहीं समझा और वही वार्णी छस्टो वर्ष पहले लिखी हुई आज आपके समख और बता रहे हैं और हमारे सद्गरंथ जिनको हम सचे गरंथ मानते थे जैसे पुराण पुईतर अठारा पुराण पुईतर शिरीमत बगुत गीता पुईतर चारों वेज ये उस परमेश्वर कबीर जी का ही गुनगान करते हैं और बिर्मा विश्वर महेश की ये थार्थ जीवनी से वो परीचित करा रहे हैं कि इनका जनम मर्तु होता है दुरुगा इनकी माता है जो तिनरंदरिन का पिता ये काल रूपी भगवान तो पुन्यात्मा हो प्रमात्मा जगे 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 जाके सत्संग क्या करते थे और यही विचार व्यक्त करते थे कि प्रमात्मा पाने के लिए सबसे पहले गुरुजी की आव सकता है पहले थे यह डिफरेंस बताते थे कि तुम जिन भगवानों का जाब करते हो भगती करते हो वो केवल तुम्हें वर्क डन ही देते है जैसा तुम करोगे वैसा ही देंगे जिसमें अगर आपके भागे में कोई दुख है उसमें कोई प्रिवर्तन आपके बिर्मा विशुनो महिस नहीं कर सकते आप कोई परसंड करता था कि आप कैसे कह रहे हो कभीर जी को कहा करते थे प्रमेश्वर को कि तुम ये कैसे बात कह रहे हो कि बिर्मा विशुनो महिस कुछ नहीं कर सकते राजा मोर धोज के पूत्र तामर धोज को आरे से चिर्वा के जीवित कर दिया था प्रमात्मा कहा करते थे कि तामर धोज को तो जीवित कर दिया था लेकिन अभिमन्नो को जीवित नहीं कर सके श्री किर्शन जी, अभिमन्नो सुब्द्रा का पूतर था, सुब्द्रा श्री किर्शन जी की बहन थी, अभिमन्नो श्री किर्शन जी का भांजा था, अपने भांजे को जीवित नहीं कर सका, जबकि पांड़ों का कुल नास हो रहा श्रीकर्शन रो रहा था, सारे पंडों का परिवार रो रहा था, सुखध्रा भी टक्र मार रही थी इतलोते पूतर की मर्टू के उपरांथ, श्रीकर्शन जी भी इतन ही कर सके, अब इसका कारण क्या है, प्रमात्मा ने बताया कि श्रीकर्शन जी उर्फ विश्णो, विश् जैसा जिसका कर्म है उतना ही दे सकते हैं हाँ इतनी पाउरिन में है जैसे किसी का स्रीर काट दिया यह दोबारा जोड सकते हैं जैसे तामर्धवज को आरे से चिरुआ कर दो फाड करवा जिया था मर्टू को प्राप्ट हो गया था उस स्रीर को पगवान स्रीकर्शन जी ने पुने जोड़ दिया फिर जीवित कर दिया क्योंकि तामर धवज के स्वास सेश थे उसकी जीवन सेश था वो भी उसकी आईयू बची हुई थी इसलिए स्रीकर्शन जी ने उसको जीवित कर दिया आप सुन रहे थे जगतकुरू तत्वदर्शी संतरामपाल जी महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट www.jakatkarurampalji.org संतरामपाल जी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्वभर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संतरामपाल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंदर का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880-541